इसको तो कोई झुटला नहीं सकता कि नहीं इस बार 10th की तरह नीट में भी सबको प्रमोट कर दिया जाएगा और सभी डॉक्टर बन जाएंगे, ऐसा तो पॉसिबल नहीं है ना। और जब ऐसा पॉसिबल नहीं है, एग्जाम होना है ये पक्की बात है, तो फिर हम अभ्यास करना क्यों छोड़ें? और अभ्यास करना, प्रैक्टिस करना अगर आपने छोड़ दिया तो जो अभ्यास कर रहे हैं, कंटिन्यूएशन में पढ़ाई कर रहे हैं, सोचो आप उनसे कितने पीछे चले जाओगे। समझ रहे हैं ना? आजकल नेट पे एक बड़ी अच्छी सी कहानी चल रही है कि एक समय जब भारत में सूखा पड़ा, बारिश होना बंद हो गई, इंद्र भगवान ने बारिश बंद कर दी 12 साल के लिए। तो सभी किसान इंद्र भगवान के पास पहुंचे कि बारिश नहीं हो रही, 12 साल तक क्या करेंगे हम लोग, क्या करेंगे? तो उन्होंने कहा कुछ नहीं हो सकता, वो तो भगवान शिव हैं, उन्हीं की माया है, वो जब डमरू बजाएंगे तब बारिश होगी। अब वो सभी किसान शिव जी के पास पहुंचे कि 12 साल तक क्या करेंगे हम, आप तो डमरू बजा दो फटाफट जल्दी से। उनकी आपस में सेटिंग हो गई थी शिव जी और इंद्र जी की। तो उन्होंने कहा ऐसे ऐसे किसान आएंगे, आप देख लेना। तो उन्होंने कहा नहीं, मैं तो डमरू जो है 12 साल बाद ही बजाऊंगा, तब तक तो जो भी है सिस्टम है, नियम है नियति का, तो वो 12 साल बाद ही बारिश होगी। अब किसान के दिमाग में आ गया सभी के कि 12 साल के बाद ही बारिश होगी, तो 99% किसान निश्चिंत हो गए कि अब क्या करेंगे खेती करके, बीज बो के, खेतों को जोत के, मेहनत करके, 12 साल बाद देखेंगे। जब पहले से ही पता है 12 साल बाद बारिश होगी तो तभी स्टार्ट करेंगे। लेकिन उनमें से कुछ एक किसान जैसे पहले मेहनत कर रहे थे वैसे ही अभी भी करते रहे, करते रहे, करते रहे। वो खेतों को जोतते थे, बीज बोते थे उसमें। तो बाकी के जो नहीं कर रहे थे उनने पूछा कि तुम क्यों कर रहे हो ऐसा, 12 साल बाद बारिश होगी, काहे के लिए अभी से मेहनत कर रहे हो, आराम करो। तो उन्होंने कहा कि 12 साल बहुत लंबा समय होता है, अगर हमने ये प्रैक्टिस नहीं की तो हम खेती किसानी करना ही भूल जाएंगे, और अगर हम ये प्रैक्टिस करना, खेती किसानी ना भूलें, कैसे बीज बोते हैं, कैसे हल जोतते हैं, क्या पूरा सब कुछ, उसके लिए प्रैक्टिस करना जरूरी है कि 12 साल बाद जब बारिश होगी तो हम कम से कम हमें सारी चीज़ें याद तो हों कैसे क्या करना है। तो शिव जी की जो पत्नी है पार्वती जी को दया आ गई उन पर, तो उन्होंने शिव जी से कहा कि महाराज 12 साल बाद ये किसान जो है प्रैक्टिस ना भूल जाए इसलिए वो प्रैक्टिस कर रहा है। कहीं ऐसा ना हो जाए कि 12 साल बाद आप भी डमरू बजाना भूल जाओ। 12 साल नहीं बजाया तो डमरू बजाना कहीं आप भी नहीं भूल जाओ। तो शिव जी के मन में तुरंत ख्याल आया, अरे मैं बजा के देखता हूं। तो उन्होंने उसी समय डमरू बजा दिया। और जैसे ही डमरू बजाया तो प्रतिज्ञा थी कि जैसे ही डमरू बजा बारिश होगी, तो बारिश होने लगी। तो सभी किसान प्रसन्न। तो वही आपसे कह रहा हूं कि एग्जाम कब होगा नहीं होगा ये तो पक्की बात है कि नहीं होगा, ये है क्या? एग्जाम तो होगा ना, ये तो 100% बात है कि एग्जाम होगा। अब कब डमरू बज जाए एनटीए का, वो आपके हाथ में नहीं है। एनटीए 1 अगस्त को डमरू बजा दे और आप सोचो कि इस बार होंगे नहीं, अगली साल होंगे, अगली साल पढ़ेंगे, और पता चला 15 दिन पहले नोटिस आ गया कि नहीं एग्जाम हो रहा है, तो फिर उस समय वही लाभ में रहेंगे जो प्रैक्टिस कर रहे होंगे। बात समझ में आ गई ना? तो प्रैक्टिस मत छोड़ना, करते रहो, पढ़ते रहो। और इसीलिए मैं आपको एंगेज किए हुए हूं शाम को भी, अभी भी, कि आपकी प्रैक्टिस खत्म नहीं हो जाए। क्या पता एनटीए कब डमरू बजा दे। तो अपने लिए तो भगवान शिव वो एनटीए ही है। एनटीए पता नहीं जो है कब डमरू बजा दे, कब एग्जाम होगा, नोटिफिकेशन आ गया। तो वो बच्चे फायदे में रहेंगे जो कंटिन्यूस प्रैक्टिस में हैं, और वो बहुत बड़े नुकसान में रहेंगे जो सोच के चल रहे हैं कि 1 अगस्त को नहीं होगा, वो होगा सीधे 2 महीने बाद, 3 महीने बाद, 4 महीने बाद, 5 महीने बाद, वो बड़े नुकसान में रहेंगे। तो इसलिए प्रैक्टिस करते रहो, ठीक है ना? ओके, तो चलिए मिलते हैं आज।